है गाइस देखिए इस इसकट की वीडियो मैं आचापलों की साथ शेर करने वाली हूँ इसकी कटिंग और इस्टीचिंग मैं आसान तरीके से समझाने की कोशिश करूँगी हेला फ्रेंड्स कैसे आप सब उम्मिद करती हूँ से अब ठिक टाक होंगे तो चलिए इसको समझते हैं हम कैसे आसान तरीके से इसको बनाया जा सकता है तो देखी है मैंने टू फैबरीक लिए हैं ये काप पर पाट के लिए और एक हम इसकाट के लिए और यह वाला जो फैबरीक है ये वेल्वेट में बनावा है तो मैं इसको नेक्स्ट वीडियो में आप लोगों के साथ शेर करूँगी तो इस वीडियो में आप लोगों को ये इस कट की वीडियो बताऊंगी ठीके तो आप नेक्ट वीडियो में देखिए इसका वीडियो ठीके तो ये वाले फैबरिक को हम साइड में रख देते हैं इसको नेक्ट वीडियो में बनाएंगे और इस वाले में देखिए ये मैंने lining fabric लिया है इसके अंदर के लिए ठीके तो चलिए सबसे पहले तो हम अपनी lining में cut कर लेते हैं और इस वाले fabric को हम side में रख लेते हैं तो इसको हम यहां से इस तरह से फोल्ड कर लेते हैं तो दिखिए यह मैंने कैसे फोल्ड किया है यह भी बता देती हूं यहां से दिखिए यह फोल्ड है ठीक है यहां से भी यह फोल्ड है और यहां से दिखिए यह ओपन है ठीक है और यहां से भी यह फोल्ड है ठीक है अब ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो यहां से एक سीद्ही लैन ड्रॉ कर देते हैं यह बहुती आसान है इसको एक बहुती आसान है इसको बनाना तो दिखिए गाई सबसे पहले तो मैं यहां से एक सेवन इंच पे एक निशान लगा रही हूं क्योंकि हम यहां पर अपना हिप का जो मेजरमेंट है वो लगाएंगे ठीके तो सबसे पहले देखिए यहां पर इसको भी मैं सीधा कर देती हूं भी अब यह जो सबसे उपर वाली लैन है यहां पर हम अपना वेस्ट राउंड लगाएंगे मेरी 27 जेवेन इंच की वेस्ट राउंड है तो उसका हम डिवाइड करेंगे फोर्थ में तो मेरा फोर्थ पाठ होता है यहां पर तो मैं इसको आपका जितना भी हो आप उतना लगा सकते हैं यहां पर मैंने लगा दिया भी अब हम इसमें इसमें 2 इनच एक्ट्रा लूँगी है और एक इंच जो है हम इसमें मार्जिन के लिए ले लेंगे, ठीक है, वन इंच एक्ष्टा मैंने लिया है, मार्जिन के लिए, अब यहां पर भी हम बिल्कुल वैसे ही करेंगे, हिप का फोर्थ पार लेंगे, और एक इंच इसमें मार्जिन ले लेंगे, ठीक है, क्योंकि हम वेस्ट रॉब्ण वेस्ट से हम हिप तक फोड़ा सा फिटिंग में बना रहे हैं इसलिए मैंने इसको इस तरह से ले लिया है आप डिरेक्ली बनाना चाहते हैं तो इसकी फुल लेंद जो है वो मेरी 40 की है तो दिखिए 40 पे मैंने यहां पर निशन लगा दिया अब हमारी 40 की full length है इसमें हम 6 layer लगाने वाले हैं तो इसको हम divide करेंगे 6 में ठीक है तो मेरे एक जो layer है वो 6.75 पे आ रहा है तो मेरे पौने 7 इंच पे आ रहा है तो मैं इस तरह से पौने 7 इंच पे इसमें निशन लगा रही हूँ ठीक है आपको जितने layer इसमें add करना हो उतना ही आप इसको divide करेंगे तो आपको उतने layer इसमें लगाने होगी तो दिखिए इस तरह से मैंने निशान भी लगा कर दिखा रही हूँ मैं आप लोगों को ठीक है यह दिखिए यह हमारा 6 है तो यह हो गया भी अब यह यहां से मैंने 2 इंच से इस तरह से इसको उठा दिया है यहां पर यह हमारा lining है इसमें कोई problem नहीं आएगी ठीक है तो आप दिखिए यहां पर थोड़ा सा हम इसको इस तरह से इसमें join कर देते हैं तो यह हो गया भी यह दिखिए यह मैंने join कर दिया है अभी आप दिखिए अब हम यहां से इस वाले निशान से एक इंच नीचे निशान लगा देंगे यह मार्जिन के लिए है हमारा यहां से एक इंच मैंने इस तरह से मार्जिन के लिए लिया अब दूसरे वाले के लिए हम इसमें दो इंच लेंगे इस तरह से तो ये भी हमने सिधा कर दिया आप तीसरे वाले के लिए देखिए हम तीन इंच लेंगे ठीक है इस तरह से तीन इंच ले लिया मैंने आप इस वाले के लिए हम चार इंच लेंगे इस तरह से मार्जिन के लिए ये हो गया अब इस वाले के लिए हम पांच इंच लेंगे ठीक तो six जो है वो हम अलग से cut करेंगे ठीक है क्योंकि हमने इसमें margin के लिए ले लिया है ये बहुत ही आसान तरीका है इसको इस तरह से निकलना कोई confusion नहीं होगी आप लोगों को ठीक है तो ये देखिए ये हमने इस तरह से यहां से cut कर दिया ये फर्स्ट लेयर ये second layer है और ये third है हमारा और ये fourth है हमारी अब देखिए ये वाला जो है हमने इस तरह से निकल दिये है अब ये हमारी fifth है इसको यहां से cut कर देते हैं ये fifth है हमारी ठीक है ये हमें six layer के लिए इसमें कोई फैब्रिक नहीं बचा है तो इसलिए हम इसको अलग से निकालेंगे ठीके तो ये देखिए ये फिफ्ट हो गए हमारे अब देखिए यहां से जो हमारा आखरी है वो हम यहां से इस तरह से लगाएं तो पौने साथ इंच का हमारा एक लेयर था तो ये पौने साथ मैंने यहां से लगा दिया अब इसको यहां से मैं सिधा कर देती हूँ यहां से अब एक इंच हम देखिए नीचे से फोल करने के लिए लेंगे इस तरह से तो ये एक इंच हमने फोल करने के लिए ले लिया अब इसको हम हम कट करते समय हाफ पिंच एक्ष्टा छोड़ते भए को कट करेंगे कि कि हम उपर के एक है तो यह हो गया अभी जो बचावा फाबुरिक इसमे हम नेक्ट वीडियो के उस Houston को है तो यह हो गए हमारे इस तरह से 6 लेर ओकेगा त partir覺 मधार कर भी मैं इसमें आप लगा कर बता देती हूं यह जितने लेर है हमारे और यहां से थोड़ा सा हम इसको इस तरह से उठाते हुए इसको कट कर देंगे यह अंदर ही रहेगा हमारा ठीक है इसमें कोई प्रब्लम नहीं आएगी अभी में तो दिखें गाई यहां से मैं इसको थोड़ा सा इस तरह से शेव दे दूँगी यह थोड़ा सा बाहर निकला हुआ है तो यह हो गया भी हमारा तो देखें मैं इसको लगा कर दिखा देती हूं आप लोगों को और नमबर भी इसमें लगा दूँगी है ताकि आप लोगों कोई कन्फूजन ना रहे ठीक है यह देखें यह हमारा पीचे वाला है इसमें मैंने फोल्ड भी कर दिया है इस तरह से तो अब देखें मैं इने हमें इसको यहां से जोड़ना है इसलिए मैंने इसको यहां से इस तरह के निशान लगा दिया है इसको हम यहां से इस तरह से जोड़ेंगे और इसको यहां से इस तरह से में iquम है इसलिए हमने નे इसको इस तरह से निशान लगा दिए हैं ठीक है तो अभी चलिए इसके ऊपर आप डलेर में क्लिक का देशिए अपने में फैबरिक जो यह कंब करना दिखा देती तो दिखे इस तरह से हमें कैसे हमें इसको फोल्ड करना है और कितना फोल्ड करना है यह भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी यह दिखे यहां से मैंने डबल फोल्ड कर दिया और यहां से इसको इस तरह से फोल्ड कर दिया यह दिखे इस तरह से यह देखे यहां से यह फोल् 19 पे फोल्ड किया है अब यह 19 पे मैंने क्यों फोल्ड किया है यह भी बता दी हूं मैं आप लोगको अब यह जो है हमारा यह वाला यह फोर फोल्ड है ठीके यहां से देखिए तो इसमें से हम धाई से तीन इंच तक इसको यहां पर माइनस कर दिंगे ठीक है और हमारा जितना लियर का जो पौने साथ इंच का था वो भी हम लेंगे इसमें और एक्ष्टर जो है हम इसमें साड़े चार इंच और एड़ करेंगे ठीक है आई होप कि यह आप लोगों को समझ में आ रहा है तो यह जितना भी हम इसको एकठा करेंगे और जितना भी हमारा यह होता है उतना हम इसको फोल्ड करेंगे तो देखिए यह हमारा भी यहां से साड़े नौ इंच का हमारा यह लियार था तो इसमें हमने तीन इंच माइनस करके यहां पर मैं इस तरह से लगा रही हूँ अभी और यहां से देखिए मैंने इसको एक सरकल बना दिया है इस तरह से तो यह हो गया भी हमारा सर्कल अब इसको हम measurement करेंगे हमें तो यह ज्यादा आ रहा है तो मैं इसको थोड़ा सा ऊपर कर देती हूं यह देखिए इसको मैं थोड़ा सा उपर कर देती हूँ आप फर्स्ट लेयर जैसे काटेंगे आप इसको अंदाजा होते जाएगा आप लोगों को यह हमें कैसे निकालना है तो यह भी भी थोड़ा सा ज्यादा है तो इसको मैं थोड़ा सा और उपर कर देती हूँ तो यह भी हमारा बराबर हो जाएगा ठीक है तो अब देखे यह हमारा भी 9.5 इंच पे यह बराबर हो जाएगा यह देखे यह परफेक्ट है भी तो अब देखे यह हमारा 9.5 इंच बराबर है अब देखे यहां से हमारा पॉने 7 इंच का यह एक layer था तो यहाँ पर मैं 57 इंच पर लगा दूँगी अप लोग धियान से देखेंगे तो आप लोगो यह जरूरू समझ में आ जाएगा तो यह 57 इंच पर मैं लगा रही हूँ 6.75 पर इस तरह से हमारा जो main layer का जो divide किये थे हमने यह उतना ही है ठीके तो यह हमारा निशान लग गया भी अब देखें अभी हमें extra लेना है यह देखें यह जितना हमारा है 57 इंच उतना ही यह हमने 57 इंच यहाँ पर लगा दिया है ठीके अब यहाँ से हम साड़े चार इंच एक्ष्टर लेंगे तीन इंच हमारा एक दूसरे पर जो लेना होता है वो तीन इंच रहेगा इसमें हम नीचे से फोल्ड करने के लिए एक इंच लिया है मने और हाफ इंच जो हम इसमें जॉइन करने के लिए है तो टोटल हमारा हो गया यह साड़े चार इंच 4.5 ठीक है तो जितना भी आपका डिवाइट करेंगे आप लियर में उससे हमें साड़े चार इंच इसमें एक्ट्रा लेना हो ठीक है तो यह हो आप लोगों को जरूर समझ में आया होगा तो यह दिखिए यह हमारा इस तरह से निशान लग चुका है अब इसको हम कट कर लेते हैं यह हमारा फर्स्ट लेयर का है और यह हमने जो एक्ट्रा ले है साड़े चार इंच वो है हमारा डिवाइट करने के बाद जितना भी लेयर का निशान होता है उससे हमें साड़े चार इंच एक्ट्रा लेना है ठीक है तो यह हमारा first layer जो है वो ready हो चुका है यह देखे इस तरह से यह हमारा first layer है अब इसके अंदर यह देखे यह number भी मैंने लगा दिया है इसको हम इसके अंदर डालेंगे जो हमने निशान लगाए है वो नीचे की तरफ जाना चाहिए हमारे यह देखे इस तरह से अब इसको हम एक दुसरे के साथ जोइन कर देंगे यह देखे यहां से इसको एक दुसरे के साथ हमें जोइन कर देना है ठीक है तो चलिए अब इसको side में रख देते हैं second layer एक और बार मैं आप लोगों को समझा देती हूं ठीक है अब इसको हम हम यहां से लेवल में कट कर देते हैं यह फैबरिक को तो फिर से हम फोल्ड कर देते हैं तो मैं आखिर में बताऊंगे आप लोगों को यह मैंने कितने मीटर फैबरिक में लिया है ठीक है तो देखिए यह कितना है हमारा यह साड़े दस इंच है ठीक है तो यहां पर देखिए मैं इसमें साड़े दस में से इसमें तीन इच मैनस कर दिया है मैंने और यहां लगा रही हूँ मैं सेवे निच पर ठीक है तो यह सेवे निच पर लगा दिया है मैंने अब इसको हम निशानों को इस तरह से सिदा कर देते हैं और इसको मेजर करते हैं यह साड़े 10 इंच आ रहा है या नहीं यहां से ठीक है यह थोड़ा सा मैं इसको इस तरह से उपर कर रही हूँ तो आप लोगों को भी इसी तरह से इसमें लगाना होगा यह बहुती ब्यूटिफुल सा स्कड बनके रेडिय होता है गाईस बस इसको थोड़ा सा समझने की देरी होती है अब देखिए मैं यहां से पौने 7 इंच का फिर से लगा रही हूँ 6.75 पे तो यह हो गया भी अब यहां से हम साड़े 4 इंच का एक्ष्टा इस तरह से ले लेंगे आई होप कि अभी यह आप लोगों को समझ में आ गया होगा तो यह हो गया देखिए यह साड़े 4 इंच और यह जो उपर वाला है यह हमारा पौने 7 इंच ठीक है तो इस सेकेंड लेयर हमारा इस तरह से रेडिय हो चुका है ठीक है गाइस यह देखिए तो मैं इसी तरह से जितने भी हमारे लेयर है वो इसी तरह से में इसको कट कर लोगी ठीक है तो देखिए यह सेकेंड लेयर है हमारा यह देखिए इस तरह से अब इसको हम एक दूसरे को जोइन कर देंगे बिल्कुल इसी तरह से में सारे लेयर रेडिकल लोगी फिर आप लोगों को इसमें बता देती हूँ ठीके तो यह देखिए आप देखिए गाईज यह जो six layer है जो हमारा सबसे last वला है उसमें हमें साड़े चार इंच नहीं निकालना है सिर्फ हमें इसमें डेड़ इंच का ही margin लेना है ठीके तो देखिए इस तरह से मैंने सारे layer इस तरह से ready कर लिये हैं यह देखिए यह हमारा अखरी वला है यह हमारा fifth है इस तरह से और यह हमारा fourth है ठीके तो इस तरह से मैंने सारे layer ready कर लिये हैं अब इसको हमें join करना है देखिए के मैंने निशान बताया था आप लोगों को निशान यह fifth है और यह हमा अब इसको एक दूसरे के साथ हमें जॉइन करना है ये देखिए ये फोर्थे तो अभी देखिए अभी हम क्या करेंगे ये जो निशान हमने लगाए थे इसको जोनना है हमें ठीक है कोई confusion नहीं इसलिए हमने इसको निशान लगा कर रखा था ताकर ये उपर नीचे ना हो जा इस तरह से ये देखिए ये सारे मैंने एक दूसरे के साथ इसमें जॉइन कर दिया है ये देखिए ये भी मैंने इस तरह से पूरे में इसमें जॉइन कर दिया है अब हमें इसमें ऊपर से इलस्टिक लगाना है तो इलस्टिक देखिए अब जैसे हम प्लाजो में पैंट मे elastic लगाते हैं बिल्कुल उसी तरह से हम इसमें elastic लगाते हैं तो चलिए ये भी बता देती हूं मैं आप लोगों को तो एक पट्टी मैंने लिया है इस तरह से इसकी चोड़ाई जो है वो साड़े तीनीच की चोड़ाई है अब इसका जो इसकी चोड़ाई है जितना हमारा गोलाई में है उतना मैंने इसमें एक्सटा ही लिया है जितना हम इसमें बच जाएगा उसको कटकर कहटा देंगे तो दिखिए इलस्टिक हमने जिसे प्लाजो में लगाते हैं बिल्कुल उसी दरा से मैंने इसको लगा दिया है तो यह कट हमारा रेडी हो चुका है यह मेरा जो फैब्रिक यूज हुआ है इसमें यह 6 मीटर यूज हुआ है आप लोग जए मैं पहले वीडियो में बता देती हूं तो आप लोगों को बिल्कुल सुन्ते नहीं आप लोग को फिर भी मुझे Microsoft sil अब hitting ability उस मेह लिया है तो वीडेo पसादा यह तो लाइक कीजिए वीडेo चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए ओके बाई लाफीज